Like, share and comment. To subscribe this channel, please press the bell icon.
नमस्कार दोस्तों, आज हमारे साथ है राजेश गहलोत जी, जो पूर्व विधायक बीजेपी के मटियाला विधानसभा से है। तो आज हम उनसे बात करते हैं जो दिल्ली में ये आम आदमी और कांग्रेस की जो गठबंधन की है, आजकल चर्चा चल रही, बड़ी तेज चल रही, तो उस पर हम पहले राजेश जी से बात कर। सर, जो ये दिल्ली में आम आदमी और कांग्रेस की गठबंधन की बातें चल रही, तो आप क्या कहना चाहेंगे उसके ऊपर?
देखो, ये गठबंधन नहीं है, ये तो अवसर बंधन है। जो लोग एक दूसरे को फूटी आंख नहीं सुहाते थे, जो एक दूसरे को गाली गलौज करते थे, जो केजरीवाल कांग्रेस को जेल में डालने की बात करता था, जो शीला दीक्षित के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगाता था और सत्ता में आने के बाद तुरंत में जेल ने जेल के अंदर डालने की बात करता था, वही आज वही केजरीवाल, क्योंकि एक बार नहीं हजारों बार ऐसा हुआ है, केजरीवाल कर, बोलता कुछ है और करता कुछ है। जे पूरे देश में मैं ये मानता हूँ जितने भी इस देश में राजनीतिक दल हैं, अगर सबसे झूठा कोई इंसान है तो वो केजरीवाल है।
अच्छा सर, जैसे दिल्ली में जब आम आदमी आई थी, वो कांग्रेस को ही टारगेट बना के यहाँ पे आई थी, और जो दिल्ली की मुख्यमंत्री थी शीला दीक्षित, 370 पेज के एक फाइल उन्होंने लहराई थी दिल्ली के जंतर मंतर पे, और आज उन्हीं से उनके पीछे लगे हुए हैं कि गठबंधन कर लो, गठबंधन कर लो।
देखिए, केजरीवाल केवल झूठ का पुलिंदा है। हर आदमी पर जो जिन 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 के खिलाफ केजरीवाल फाइल लेकर मीडिया के सामने लहराते थे, चाहे वो अपना लालू यादव हो, मुलायम सिंह यादव हो, अखिलेश यादव हो, मायावती हो, हर, मैं तो ये कहता हूँ कि प्रियंका वाड्रा के हस्बैंड रॉबर्ट वाड्रा हो, सबके खिलाफ वो फाइल दिखाते थे। और पिछले कुछ दिनों में जब आपने देखा होगा कि उन्हीं के साथ वो हाथ उठाकर स्टेजों पर खड़े होते थे। तो केजरीवाल का अब आम जनता जान चुकी है चरित्र, और आज जब केजरीवाल को ये लगता है कि दिल्ली से उसकी ज़मीन खिसक चुकी है, दिल्ली में उसको कोई वोट देने वाला नहीं है, तो अब वो कांग्रेस के साथ हाथ मिलाकर अपनी खोई हुई ज़मीन फिर से प्राप्त करने के चक्कर में है। और उसको ये लगता है कि अगर मैं कांग्रेस से हाथ मिला दूंगा तो कहीं ना कहीं एक आध कोई सीट मुझे मिल जाएगी। लेकिन हम ये स्पष्ट कहना चाहते हैं कि केजरीवाल, और हम तो पहले से भी कहते आए हैं कि कांग्रेस और केजरीवाल दोनों एक दूसरे के ही पूरक हैं और एक दूसरे की ए पार्टी और बी पार्टियां हैं। क्योंकि पहली बार जब सत्ता में आए, जिसको हराकर केजरीवाल ने दिल्ली के अंदर 28-30 सीटें जीती थी, उस समय भी कांग्रेस ने ही इसको समर्थन देकर सरकार इसकी बनवाई थी और उसके बाद दोबारा से दिल्ली के अंदर चुनाव हुए और बाद में फिर केजरीवाल की सरकार बनी। तो
यानी कि ये भी एक दूसरी कांग्रेस पार्टी कही जाए।
हाँ, कांग्रेस की ये बी बी टीम है। केजरीवाल और अब शीला दीक्षित दोनों आपस में हाथ मिलाने के मूड में जिस तरह से देख रहे हैं और लोग दिखावा ये कर रहे हैं कि मैं समझौता नहीं करना चाहती, मैं समझौता नहीं करना चाहती, लेकिन मुझे लगता है कि अगले दो तीन दिन में इनका समझौता भी होगा और इन दोनों को धूल चटाने का काम भारतीय जनता पार्टी करेगी। कांग्रेस और केजरीवाल के मिलने से भी कुछ नहीं होने वाला। पूरे देश में मोदी लहर है और मोदी जी ने जिस तरह से पाँच वर्षों में काम किया है, जिस तरह से आज चाहे वो किसी भी मोर्चे पर हो, चाहे वो किसानों का मुद्दा हो, किसानों को आपको पता ही है कि हर किस छोटे किसान को छः हज़ार रुपये सालाना उनके खाते में डायरेक्ट देना और पहली दो हज़ार की किस्त उनके खाते में चली गई, दूसरी किस्त अप्रैल में दो हज़ार की एक किस्त और उनके खाते में चली जाएगी। मुझे नहीं लगता कि दुनिया में किसी भी देश के अंदर किसी भी किसान के खाते में आज तक किसी सरकार ने डायरेक्ट पैसा भेजने का काम किया हो। ये मोदी का ही कमाल है जिसने हर किसान को छः हज़ार रुपये सालाना देने का काम किया। इसके साथ साथ इसके साथ साथ महिलाओं को, चाहे वो उज्ज्वला योजना के तहत आप देखिए, करोड़ों घरों में जो लोग, जो महिलाएँ बेचारी लकड़ी से या उपलों से अपने घर का चूल्हा चलाती थी, आज वो उज्ज्वला योजना के तहत गैस पर अपना खाना पकाने का काम करती है।
अच्छा सर, ज,
करोड़ों लोगों को डायरेक्ट जो पहले पैसा जमा कराने के बाद भी खाता नहीं खुलता था, वो फ्री खाता, जीरो बैलेंस पर उनका खाता खोलने का काम किया। स्किल इंडिया के तहत लाखों नौजवान बच्चों को एक जो उनके जिस तरह का उनका हुनर था उस तरह का उनको काम करने का, उनको सिखाने का काम किया। तो हर फील्ड में मोदी जी ने काम किया है और पाकिस्तान जिस तरह से बार बार आंखें उठाने का काम करता था, पाकिस्तान के फल को, फन को उसके देश के अंदर ही कुचलने का काम, चाहे वो उरी हो और चाहे वो आ, अभी जो एयर स्ट्राइक हुई वो हो, दोनों में ही पाकिस्तान के आतंकियों को, पाकिस्तान को धूल चटाने का काम जिस तरह मोदी जी ने किया वो किसी से छुपा हुआ नहीं है। देश के अंदर मोदी जी की लहर है। कांग्रेस और आम आदमी के गठबंधन को धूल चटाने का काम भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता करेगा और भाजपा का परचम फिर से दिल्ली में लहराएगा। सातों की सातों सीट भाजपा जीत कर आने वाली है।
अच्छा सर, जैसे अभी आपने किसानों की बात की कि किसानों को पैसा दिया गया और दूसरी किस्त भी अब जल्द पहुँच जाएगी, तो अभी दो दिन पहले जो कांग्रेस के अध्यक्ष है राहुल गांधी, वो कह रहे कि 20 परसेंट जो लोग हैं जिनकी उनको हर बंदे को बारह हज़ार, बहत्तर हज़ार रुपये साल के दिए जाएँगे। तो ये क्या है?
देखिए, मेरा कहना यह है कि कांग्रेस हमेशा ही झूठ के पुलंदों पर जीवित रही है। श्रीमती इंदिरा गांधी ने एक बार आपको याद होगा कि बयान दिया कि हिंदुस्तान से गरीबी हटाने का काम हम करेंगे, गरीबी हटाएँगे। गरीबी तो हटी नहीं, लेकिन गरीब आदमी जरूर हट गए। हम लोगों के समझने में फ़र्क रहा। इंदिरा गांधी कहती थी गरीबी हटाएँगे, लेकिन वो ये कहना भूल गई थी कि वो गरीबी केवल कांग्रेसियों की हटाने की बात कर रहे हैं, और कांग्रेसी तो अमीर हो गए लेकिन गरीब गरीब होता चला गया। ऐसे ही ये बहुत बड़ा एक नाटक राहुल गांधी ने खेला है। जिस जिस देश का
यानी कि जो अभी 2000 के 19 के चुनाव आ रहे जो गरीब लोग हैं उनको बहकाने का काम किया गया।
निश्चित रूप से सिवाय धोखा करने के, गरीब लोगों के साथ एक ये बहुत बड़ा धोखा है जिसमें राहुल गांधी ने सालाना बहत्तर हजार देने की बात की है।
और उसमें भी वो दो तरह की बात कर रहे, जैसे पहले दिन उन्होंने बोला कि भाई जिसकी छः हज़ार की आमदनी है उसको छः हज़ार मिलेंगे, मगर अगले दिन फिर वे पलट गए, फिर बोल रहे कि नहीं जो बीस परसेंट लोग हैं सभी को मिलेगा, किसी को बारह हज़ार रुपये की आमदन हो या दो हज़ार की हो, सभी को मिलेंगे वे बहत्तर हज़ार। तो ऐसा क्यों आपस में वे बदले जा रहे?
देखिए, बेसिक रूप से कोई भी पैसा, चाहे वो गरीब को दें या हम किसी को भी दें, जब सब्सिडी के रूप में कोई पैसा देते हैं तो हमारे देश का बजट है, उस बजट में जोड़ना घटाना पड़ता है। ये पैसा कहाँ से आएगा और हम कहाँ देंगे, किस मद में हम इस पैसे को कहाँ से निकालेंगे और किस किस में बांटेंगे। इस तरह की कोई भी योजना राहुल गांधी देश के सामने पेश नहीं कर पाए। आपने देखा कि मीडिया के हमारे मित्रों ने अनेकों सवाल उन पर दागे, उनसे पूछा कि आखिर ये पैसा आएगा कहाँ से, तो कोई भी स्पष्ट उत्तर वो उसका दे नहीं पाए। आप जानते हैं कि इस देश में बहत्तर हजार रुपये बीस परसेंट लोगों को देने का मतलब ये है कि हमारे देश का जितना बजट आज हमारी सेना का नहीं है, उससे ज़्यादा पैसा वो पब्लिक में बांटेंगे। इतना पैसा आएगा कहाँ से? इस पैसे की कोई भी योजना राहुल गांधी के पास नहीं है। और
यानी कि एक बहकावे वाली बातें चल रही है।
लोगों के साथ धोखा करना कांग्रेस की आदत है। पुराने समय से ही लोगों को गुमराह करना, उनको धोखा देना और धोखा देकर लोगों को छल करना, ये कांग्रेस की पुरानी आदत है। लोग समझ चुके हैं। आज देश का कोई भी नागरिक कांग्रेस के छलवे में आने वाला नहीं है।
अच्छा सर, अभी दो दिन पहले जो कांग्रेस के बड़े नेता है, दिग्गज नेता माने जाते हैं कपिल सिब्बल जी, उन्होंने एक जो वो वीडियो और वेबसाइट बताई कि उसमें बीजेपी का कोई कार्यकर्ता था, नोटबंदी की वो वीडियो बताई गई कि कुछ इसमें ये गेम हुआ। तो वो जैसे आपके बीजेपी के नेता थे, उन्होंने उसका खुलासा भी किया कि भाई वो दोनों चीज़ झूठी है। तो आप क्या कहना चाहोगे इस पर?
ये निश्चित रूप से कांग्रेस हर रोज नए झूठे झूठे इस तरह की चीज़ें नई तैयार करती है और पब्लिक को गुमराह करने के लिए उसे पब्लिक में लेके आती है। और हर बार ये कहते हैं कि हम बहुत बड़ा बम फोड़ने वाले हैं, लेकिन उसके झूठ का पुलिंदा, क्योंकि झूठ पर कभी कोई टिक नहीं सका और हमेशा ही कांग्रेस फुस हो जाती है। और अगर उनके पास इस तरह की कोई डॉक्यूमेंट्स थे तो आज से पहले क्यों नहीं आए? नोटबंदी हो रही थी उस समय क्यों नहीं आए? ये कांग्रेस की झूठ बोलने वाली प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, वो इस तरह के झूठी चीज़ें तैयार करती है और पब्लिक में डालने का काम करती है। लेकिन इस भारतवर्ष के सभी लोग, माताएं, बहनें, नौजवान साथी समझ चुके हैं कि कांग्रेस की ये झूठ अब चलने वाली नहीं है। देश में केवल नरेंद्र मोदी जी को लोग पसंद करते हैं। जिस तरह से देश आगे बढ़ा है, चाहे वो देश का मामला हो या विदेश का, आज पूरा वर्ल्ड, पूरा संसार भारत के साथ खड़ा है। तो ये सिर्फ मोदी जी की देन है। मोदी जी और मोदी जी के सभी मंत्रिमंडल के सहयोगियों ने जो इस देश को एक शासन दिया, आज हर आदमी की आशा मोदी जी के साथ जुड़ी है। हर आदमी ये कहता है कि मैं मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री देखना चाहता हूँ। आप फील्ड में जाएं, आप किसी भी किसी रेहड़ी वाले से पूछे, रिक्शा वाले से पूछे, किसी नाई की दुकान पे जाएं, किसी चाय वाले के पास जाएं, किसी फल बेचने के वाले के पास जाएं, किसी मध्यम वर्ग के सर्विस पैसा वाले के लोग के पास जाएं, हर व्यक्ति एक ही बात रखता है कि मोदी जी देश के प्रधानमंत्री दोबारा से बनेंगे, हमारा समर्थन मोदी जी के साथ है। तो मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूं कि कांग्रेस के धोखे और छलवे में कोई ना आए और मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाएं, कमल के फूल का बटन दबाएं और मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाकर इस देश को गौरवशाली बनाएं।
अच्छा सर, जैसे अभी आपने कहा कि नरेंद्र मोदी जी को दोबारा प्रधानमंत्री बनाए, तो अभी जैसे सीटों का कुछ बंटवारा हो रहा है और जो बीजेपी के कुछ बड़े नेता हैं उनकी कुछ सीटें भी काटी गई है और कुछ का फेर बदलाव किया गया, तो ऐसा क्यों?
देखिए, बेसिक रूप से सही मायने में किसी बड़े नेता का टिकट नहीं कटा।
हर चीज़ की एक रिटायरमेंट की एक आयु सीमा होती है और जो बहुत ही अधिक आयु सीमा से अधिक हो गए, जहाँ पर उनको अपना बैठ के पार्टी को आगे बढ़ाना है, तो उन लोगों को उनसे भी बात कर करके और उनसे सब चीज़ें तय करके जब ये सारी चीज़ें चलती हैं तो कोई किसी का टिकट नहीं काटा है सम्मान के साथ, क्योंकि भाग दौड़ का ज़माना है, चुनाव में लोगों के साथ अपील करने के लिए भी जाना होता है, लोगों में मिलना भी होता है, फिर पाँच वर्ष तक लगातार लोगों के बीच में भी जाना होता है।
आयु सीमा। जी।
और ज़्यादा सीनियर होने के नाते कई बार आदमी की जो हेल्थ है वो अलाउ नहीं कर पाती है, इसलिए किसी का टिकट नहीं काटा है। सह सम्मान उनको बताया गया है कि आप लोग मार्गदर्शन में हैं, मार्गदर्शन बैठ के करें। और निश्चित रूप से बाकी जहाँ तक और लोगों के सीट काटने की बात है तो सीट नहीं काटी है, सीट जो बदलने की बात है तो कई बार आपस में जब हम लोग ये देखते हैं कि भाई यहाँ से कौन चुनाव लड़ रहा है, कैसा लड़ रहा है, एक रणनीति के तहत एक दूसरे को इधर से उधर कई बार भेजना पड़ता है और उसी के तहत ये सारा रणनीति के तहत ही मुकाबला और रोचक हो और अपोजिशन को धूल चटाई जाए, उसके आधार पर टिकटों का वितरण होता है।
यानी कि कुछ नए चेहरे भी आ जाए साथ के साथ।
हाँ, निश्चित रूप से नए चेहरे को भी उतारा जाता है, पुराने चेहरों को भी दाव लगाया जाता है और एक ही पैरामीटर होता है कि पार्टी के प्रावधान में कि चुनाव हम लोगों को जीतना है, मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है, अच्छे से अच्छे लायक कैंडिडेट्स को मैदान में उतारा जाए और चुनाव में अपोजिशन को धूल चटाई जाए।
और अच्छा सर, जो अभी मैं बीच में देखा था एक नारा चल रहा था 400 प्लस मोदी।
देखिए, निश्चित रूप से ये नारा हम लोगों का तो है ही, लेकिन आम जनता भी 400 प्लस के मूड में है। कोई भी हिंदुस्तान की कोई भी जनता, हिंदुस्तान के माताएं बहनें, हिंदुस्तान के नौजवान साथी, हिंदुस्तान के बुजुर्ग, हर आदमी के मन में एक ही चाहत है कि मोदी जी को फिर से इतने सांसदों के पास पार्लियामेंट में भेजा जाए, इतने सांसद उनके हाथ में हो, स्पष्ट बहुमत तो हो ही हो, लेकिन कोई भी कानून अगर टू थर्ड मेजोरिटी से भी बदलना पड़े तो टू थर्ड मेजोरिटी देने का काम इस देश की जनता मोदी जी को करने जा रही है और मोदी जी को टू थर्ड मेजोरिटी के साथ 400 प्लस के साथ दोबारा से पार्लियामेंट में भेजने का काम करेगी। और निश्चित रूप से इसके लिए सभी लोग प्रयास भी कर रहे हैं और हर लोगों ने मूड भी बना लिया।
फिर हम दोबारा मिलेंगे राजेश गहलोत जी से नए मुद्दे के साथ। आज़ाद तोमर, हर खबर दिल्ली।
Like, share and comment. To subscribe this channel, please press the bell icon.